Assalam o Alaikum students, आज हम करेंगे 10.8 Mathematical Method By S.M Yusuf की बुक से। हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है derivative of x with respect to t is equals to y, derivative of y with respect to t is equals to minus four x plus four y. इसमें कुछ स्टेप्स हैं जो हम फॉलो करेंगे। सबसे पहला स्टेप हमारे पास होगा, हमने जो d y by d t जो है उसको इक्वल टू रखना है कैपिटल डी के। मींस डेरिवेटिव ऑफ टी जो है, derivative with respect to t, इसको इक्वल रखेंगे कैपिटल डी के। जिस और इस इक्वेशन में इस जगह पे जहाँ जहाँ पे d y by d t आता होगा उसे डी पुट करेंगे और जो इक्वेशन निकलेगी वो हमारे पास क्या कहलाएगी, ऑपरेटर नोटेशन में निकलेगी इक्वेशन। जैसे यहाँ पे मेरे पास था d y by d t, मैंने इस इतने के हिस्से की जगह जो है ना मैंने लिख दिया capital D, d x is equals to y, y इधर जाके माइनस का हो गया, यहाँ प्लस था, ये आ गया d x minus y equals to zero, इसे कह दिया इक्वेशन नंबर वन। इसके बाद मैंने क्या किया, इस इक्वेशन को लिया, यहाँ पे देखें इतन ये वाला हिस्सा जो है ये हमारे पास कैपिटल डी के इक्वल था, मैंने यहाँ पे लिख लिया d y equals to minus four x plus four y. ये माइनस था, ये इक्वल के इधर वाली साइड पे जाके प्लस हो जाएगा, ये प्लस था, ये माइनस हो जाएगा, हो गया इक्वल्स टू ज़ीरो। इसे इक्वेशन नंबर टू का नेम दे दिया। अब जैसे हम लोग इक्वेशन सोल्व करते थे ना पहली क्लासेस में, जैसे हम लोग लिखते थे, हमारे पास होता था two x plus y equals to zero और x plus y equals to zero. हम क्या करते थे, यहाँ पे लगा लें थ्री है, हम टू को इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करते थे, इन दोनों को जो है वो बराबर करके कटिंग करके आंसर्स निकालते थे। वैसे ही हम यहाँ करेंगे। अब यहाँ पे हमारे पास आप देखें जो इक्वेशन नंबर वन है उसमें हमारे पास है d x minus y, d x minus y. यहाँ पे देखें वाई के साथ वन है, यहाँ पे वाई के साथ है डी माइनस फोर, यानी अगर मैं इस इक्वेशन को इक्वेशन नंबर वन को डी माइनस फोर से मल्टीप्लाई करूँगी तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे मैंने अब इसको मल्टीप्लाई किया इक्वेशन वन को डी माइनस फोर से, तो d into d minus four first वाले को एक्स वैसे ही आ गया, डी भी वैसे ही आ गया, डी माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया, minus d minus four into y. अब इस इक्वेशन नंबर टू को और इसको देखें तो यहाँ पे वाई के साथ जो हमारे पास जो भी वैल्यू आ रही है वो इक्वल आ गई है ना, तो ये कट जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर टू इसको इक्वेशन नंबर थ्री का नेम दे दिया, इन दोनों को ऐड कर लेंगे। जब इन दोनों को ऐड करेंगे d minus four d minus four से कैंसिल आउट हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस कैंसिल हो गया, ज़ीरो आ गया। यहाँ पे ये भी प्लस का था, ये भी प्लस का था, d into d minus four plus four x हम लोगों ने कॉमन ले लिया। सिर्फ इतने पार्ट को लेके अब हम उसे सोल्व करेंगे।
मैंने क्या किया, ये वाला जो है d into d minus four plus four था, उसको ले लिया इक्वल टू ज़ीरो रखा। डी को डी से मल्टीप्लाई किया, डी स्क्वायर आ गया minus four d plus four equals to zero. यहाँ पे आगे जो है आप लोग तीन मेथड अप्लाई करते हो, या तो हम लोग फैक्टराइजेशन करते हैं, या फिर फार्मूला बनाते हैं, या फिर हम लोग जो है वो क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करते हैं। जो इजी लगता है वो आप कर लें। अगर क्वाड्रेटिक फार्म फार उसको फैक्टराइजेशन ना हो, ना ही फार्मूला बन रहा तो फिर क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करते हैं हम लोग। अब यहाँ पे देखें, मैंने देखा d square a square minus two a b plus b का स्क्वायर, ये फार्मूला बन रहा था, मैंने वही फार्मूला बना लिया। डी माइनस टू का whole square equals to zero, d minus two equals to zero, d minus two equals to zero. ये दो रिपीट हो रहा था इसलिए मैंने लहदा लहदा करके लिख लिया। ये टू इधर जाके इक्वल के पॉजिटिव हो गया, ये वाला टू भी इक्वल के इधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा। ये आ जाएगा d equals to two two. ये रिपीटेड केस है। हम लोग क्या करेंगे, x is equals to c one e की power two t plus c two, जो रिपीट हो रहे होते हैं, सेम वैल्यू रिपीट हो रही होती है, उसमें हम लोग जिस रिस्पेक्ट से हमारे पास होता है ना, जो हमारे पास वेरिएबल होता है, उसको जो है मल्टीप्लाई भी करवा के लिखते हैं। सी टू टी ई की पावर टू टी। अगर यहाँ पे मेरे पास होता एक और टू, तो फिर मैं यहाँ पे लिख लेती C three T square e की पावर टू टी, लेकिन यहाँ पे टू नहीं है एक और, इसलिए मैंने यहाँ तक ही लिखा है, ठीक है। इसके बाद जब हम लोग इस इन इक्वेशंस को सोल्व करते थे, यहाँ से लगा लें कि x की वैल्यू हमारे पास आ आ जाती थी थ्री। जब x की वैल्यू आ जाती थी, हम उसको x की वैल्यू को इन दोनों में से किसी एक इक्वेशन में पुट करते थे, सोल्व करके y का आंसर निकालते थे। यही काम हम यहाँ करेंगे। X का आंसर आ गया, अब हम क्या करेंगे, कोई भी इक्वेशन लेंगे उसमें x की वैल्यू पुट करेंगे। हमारे पास सबसे सिंपलेस्ट इक्वेशन थी इक्वेशन नंबर वन। देखना है जो सबसे सिंपल इक्वेशन होगी उसमें पुट करेंगे। इक्वेशन नंबर वन में हम लोग पुट करेंगे। इक्वेशन नंबर वन थी d x minus y equals to zero. Put the value of x, d c one e की power two t plus c two t e की power two t minus y. ये वाई इधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो गया। उसके बाद हम लोगों ने पीछे लेट किया था d is equals to derivative with respect to t. यहाँ पे हम इस सारे का डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू टी। इसका सिंपल आ जाएगा, सी वन कांस्टेंट है वो वैसे ही आएगा, ई की पावर टू टी का जब कांस्टेंट डेरिवेटिव लेंगे ये वैसे ही आएगा, और पावर का डेरिवेटिव टू टी का डेरिवेटिव टू आ गया।
प्लस सी टू, यहाँ पे दो थे हमारे पास, दो वैल्यूज़ थी, इनका निकालने के लिए हम क्या करते थे, प्रोडक्ट रूल यूज़ करते थे। प्रोडक्ट रूल यूज़ करेंगे। प्रोडक्ट रूल कैसे करेंगे, first as it is, second का डेरिवेटिव ई की पावर टू टी और टू आ गया, plus second as it is, first का डेरिवेटिव, ठीक है। अब सी टू को अंदर मल्टीप्लिकेशन करवा देंगे, इसके साथ भी इसके साथ भी मल्टीप्लाई करवाया हम लोगों ने। यहाँ पे हमारे पास आ गया y is equals to two C one e की power two t plus c two two t e की power two t plus c two e की पावर टू टी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ई टू टी इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है, वो हम कॉमन ले लेंगे और ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। इसके दो आंसर्स निकलने हैं इन इक्वेशंस के, जिसमें दो डेरिवेट दो इक्वेशंस दी होंगी उनके आंसर्स भी दो निकलेंगे। एक ये है हमारे पास आंसर एक्स वाला और एक वाई वाला आंसर है, ये दोनों हमारे आंसर्स हैं। एक दफ़ा अब हम प्रोसेस रिपीट कर लेते हैं कि क्या क्या करना है हमने, क्या क्या नहीं। सबसे पहले जो भी इक्वेशन दी होगी उसमें हम लोगों ने लेट करना है d divided by d t is equals to capital D, उसको हम लोगों ने इक्वेशन में पुट करना है, इक्वेशन दोनों को लेना है, देखना है किसी एक्स या वाई की वैल्यू को इक्वल करके कट करना है। कट करके फिर उसके बाद उसमें जो है हमारे पास इक्वेशन बनेगी, उसको लेके यहाँ पे जैसे हमारे पास ये बनी थी वो बना के उसको इक्वल टू ज़ीरो रख के उसके रूट्स निकालने हैं। रूट्स निकालने के बाद उसकी ये वाली हम लोगों ने x is equals to c one उसको रूट्स वाली इक्वेशन में लिखना है। लिखने के बाद देखना है कि कोई भी इक्वेशन जो सिंपल है वो लेके उसमें वाई की वैल्यू पुट, वाई वाली में वो पुट करनी है और उसका आंसर निकाल लेना है। बस आंसर आ जाएगा फिर हमारा। अगर डेरिवेटिव है तो उसका डेरिवेटिव ले लेना है, नहीं तो सिंपली उसे सोल्व कर लेना है। अल्लाह हाफिज़। चलें इससे नेक्स्ट जो है क्वेश्चन हम अगले लेक्चर में करेंगे।